Hello friends, welcome back to YouTube channel. जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, अभी मैं ITI की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें हूँ। तो मैं आपको इस वीडियो में आपके जितने भी डाउट है पूरे डाउट मैं ख़त्म करने वाला हूँ। आपका मैं बताने वाला हूँ फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड राउंड की पूरी प्रक्रिया क्या होने वाली है और आपकी क्या प्रक्रिया चल रही है। तो आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। तो मैं आपको बता दूँ, अभी आपको मैं नोटिफिकेशन के माध्यम से बताऊँगा कि आपके जो फर्स्ट राउंड के एडमिशन कब हुए थे, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे यहाँ पे नोटिफिकेशन पे देख सकते हैं, जो यहाँ फर्स्ट राउंड का जो आपका रजिस्ट्रेशन चला था एक से लेके एक अगस्त से लेके आठ अगस्त तक, और उसी बीच में आपकी चॉइस फिलिंग हुई थी। तो जहाँ आपकी फर्स्ट राउंड की Merit List कब आई थी, यहाँ पे चौदह तारीख को। यहाँ चौदह तारीख को डेट दिया हुआ है चौदह अगस्त को, लेकिन यहाँ पे चौदह अगस्त को ना करके पंद्रह अगस्त में आपकी जो फर्स्ट राउंड की Merit List जारी की गई थी, क्योंकि चौदह अगस्त में नोटिफिकेशन में था लेकिन चौदह अगस्त से लेट हो गया था, तो पंद्रह अगस्त के दूसरे दिन आपको सुबह साढ़े दस के समथिंग आपकी जो फर्स्ट राउंड की Merit List आ गई थी। अब बात आती है जो फर्स्ट राउंड के Merit List में जिनका नाम आया था, तो आप देख सकते हैं सोलह से लेके सोलह से लेके अठारह तक उनका एडमिशन चला था। सोलह से लेके अठारह तक उनका एडमिशन चला था। फिर इसके बाद जो आपकी सेकेंड राउंड की जो चॉइस फिलिंग कब से स्टार्ट हो गई थी, आपका रजिस्ट्रेशन फिर से सेकेंड राउंड के लिए नौ से स्टार्ट हो गए थे। यहाँ पे नौ से आपके कब तक स्टार्ट हुए थे, नौ से लेके अठारह तक आपके चले थे क्या सेकेंड राउंड के। तो सेकेंड राउंड के चॉइस फिलिंग और रजिस्ट्रेशन चले थे अठारह तक, यहाँ पे अठारह तक चले थे। और इसके बाद में जो आपकी सेकेंड राउंड की Merit List कब आई थी, सेकेंड राउंड की Merit List आई थी आपको आपकी चौबीस तारीख को, समथिंग दो से तीन दिन में आपकी Merit List आ गई थी चौबीस को, और ये चली थी सेकेंड राउंड की सत्ताईस तक। तो मैं आपको बता दूं, जिनका फर्स्ट राउंड में नाम आया था और जिस जिस इंस्टीट्यूट में उनका नाम आया था, अगर फर्स्ट वाला नाम आया था तो उन्होंने एडमिशन ले लिया था, अगर फर्स्ट में नहीं आया था तो जिन्होंने अपग्रेड किया था, तो अपग्रेड किया था उनका नाम यहाँ पे सेकेंड लिस्ट में भी आया है। अब जिनको सेकेंड लिस्ट में एडमिशन जिन्होंने नहीं लिया है, जैसे कि सेकेंड लिस्ट लिस्ट के लिए उन्होंने फिर से अपग्रेड किया है सत्ताईस के चौबीस सत्ताईस के बीच में, तो उनका जो थर्ड राउंड की लिस्ट कब आएगी वो मैं बताने वाला हूँ। एक्चुअल में जो अपग्रेडेड वाली लिस्ट वो कब आएगी वो भी बताने वाला हूँ, और जो एक्चुअल में थर्ड थर्ड राउंड चल रहा है उसकी लिस्ट कब आएगी वो भी मैं आपको बताने वाला इस वीडियो में। जैसे कि आप देख सकते हैं जो ये नोटिफिकेशन आई है दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को, यहाँ की जाने वाली कार्यवाही जो चरण है यहाँ पे देख सकते हैं, चरण यहाँ पे चरण दिया हुआ है, आपको मैं बता दूँ पूरा।
जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में फर्स्ट राउंड की जो सूची आई थी, चयन सूची, यहाँ पे चौदह को, तो यहाँ चौदह को ना करके पंद्रह को आई थी और आपके एडमिशन चले थे सोलह से लेके अठारह तक, ये दिया हुआ है। इसके बाद आपका देख सकते हैं सत्रह से लेके अठारह तक आपकी फिर से सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग हुई थी। तो आपकी Merit List कब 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 आई थी? यहाँ पे चौबीस को आई थी, देख सकते हैं चौबीस को आपकी Merit List आई थी सेकेंड राउंड की। अब फर्स्ट राउंड में जिन्होंने अपग्रेड किया था उनका सेकेंड राउंड में आया था, और जिन्होंने सेकेंड राउंड में अभी अपग्रेड किया है या फिर न्यू रजिस्ट्रेशन किया है जिन्होंने सेकेंड राउंड में, तो उनकी थर्ड लिस्ट कब आएगी ये भी मैं बताने वाला हूँ। तो फिलहाल में आप देख सकते हैं सेकेंड राउंड में यहाँ पे पच्चीस से लेकर सत्ताईस तक चली थी। यहाँ पे सेकेंड राउंड का आप देख सकते हैं पच्चीस से सत्ताईस तक यहाँ पे एडमिशन चले थे जिनकी सूची में नाम आया था। अब जिनकी सूची में नाम आया है फिर भी उन्होंने उनको और अच्छा इंस्टीट्यूट चाहिए फिर दूसरा इंस्टीट्यूट चाहिए तो उन्होंने अपग्रेड किया होगा, तो उसकी लिस्ट कब आएगी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं छब्बीस से लेकर सत्ताईस तक आपकी सेकंड राउंड चली थी। अब बात आ जाती है तृतीय चरण की। अब यहाँ आप देख सकते हैं तृतीय चरण, यहाँ नीचे आ गया है तृतीय चरण, यहाँ Upgraded Round. यहाँ एक बात बहुत ही मुख्य होती है, यहाँ जो तृतीय चरण का जो Upgraded Round है, मतलब जो थर्ड राउंड का जो मेन वाला है ये मेन नहीं कहलाएगा, ये Upgraded Round का कहलाएगा। मैं आपको मेन का भी बताऊंगा, मेन का कैसा रहेगा कि मेन का थर्ड राउंड कब आएगा। तो आप देख सकते हैं जो Upgraded Round का जो तृतीय चरण का यहाँ तीन तीन सितंबर को आपका लिस्ट आएगी आपको। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ चयन सूची जारी करना, चयन सूची जारी करना तीन सितंबर को। अब तृतीय चयन सूची के आवेदकों का प्रवेश कब होगा? यहाँ पे चार से लेके छः सितंबर तक जो Upgraded Round के तृतीय चरण का इनका एडमिशन होगा, जिन्होंने सेकेंड राउंड से अपडेट किया है उनका, और जिन्होंने सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन करवा के अपडेट किया है। और आप यहाँ देख सकते हैं डीएसटी का भी दिया हुआ है पाँच से लेके नौ और छः छः नौ मतलब छः तारीख तक चलेगा पाँच से यहाँ डीएसटी वालों का। और मैं आपको अब ले चलता हूँ जो उसकी वेबसाइट में, उसमें आप आपको अच्छी तरीके से समझा दूंगा। और यदि आप ITI में एडमिशन ले रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें कि मैं ITI के जो बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि आपको कौन-कौन से रिसिप्ट संभाल के रखनी है और रिसिप्ट क्या काम कर पड़ने वाली है, तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अब जैसे कि मैं बता दूं, फर्स्ट राउंड आपका चला था एक से लेके आठ अगस्त तक, आपका एक से आठ तक फर्स्ट राउंड चला था। अब यहाँ सेकेंड राउंड की बात आती है तो सेकेंड राउंड आपका कब चला था? नौ से लेके यहाँ पे नौ से लेके सोलह तक आपका सेकेंड राउंड चला था। नौ से सोलह तक आपका सेकेंड राउंड चला था।
नौ से लेके सोलह तक रजिस्ट्रेशन हुए थे। इसके बाद में आपका सोलह से लेके अठारह तक आपकी चॉइस फिलिंग हुई थी सेकेंड राउंड की। सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग हुई, इसके बाद आपकी सेकेंड राउंड की Merit List आई थी चौबीस को। सेकेंड राउंड की जो Merit List है आई थी चौबीस तारीख को, चौबीस को Merit List आई। और आपके एडमिशन कब तक चले? सत्ताईस तक सेकेंड राउंड के। आप समझना बात को, फर्स्ट राउंड की आपकी पंद्रह पंद्रह को लिस्ट आई और पंद्रह से लेके अठारह तक आपकी, सोलह से लेके अठारह तक आपके फर्स्ट राउंड के एडमिशन हुए और सेकेंड के आपको मतलब चौबीस से लेके सत्ताईस तक सेकेंड के हुए, सोलह से लेके अठारह तक आपके फर्स्ट के हुए और सत्ताईस से लेके सॉरी चौबीस से लेके सत्ताईस तक आपके सेकेंड के हुए। अब अब बात आती है थर्ड की, तो अभी यहाँ थर्ड राउंड का जो वो Upgraded Round है उसकी बात नहीं कर रहे हैं, जो मेन यहाँ रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे फिर से लेके आप देख सकते हैं पंद्रह सितंबर तक आपके नौ से मतलब ये थर्ड राउंड चल रहा है अभी, तो पंद्रह सितंबर तक आपके रजिस्ट्रेशन चलेंगे। अब बात आती है जो जो अभी रजिस्ट्रेशन करवाएंगे यहाँ पे पंद्रह सितंबर तक, उनका नाम कब आएगा? तो उनका नाम जब ही आएगा जब ये रजिस्ट्रेशन पूरे पंद्रह सितंबर तक कंप्लीट हो जाएंगे। तो इनका समथिंग इनका आएगा अठारह या बीस के समथिंग इनकी चॉइस फिलिंग हो जाएगी, या फिर सोलह से स्टार्ट हो जाएगी इनकी चॉइस फिलिंग। तो तीन से चार दिन बाद इनका Allotment Letter आ जाएगा, Merit List आ जाएगी। जैसी Merit List आएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट देते रहूँगा। जो भी ITI में अपडेट आएगी वो तो आपको मैं वीडियो के माध्यम से देते ही रहूँगा। और मैं आपको बता दूँ, जो आप ITI में अभी फ़ीस सबमिट करेंगे, जो ITI में फ़ीस सबमिट करेंगे, एडमिशन लेंगे, तो आप जब अपनी स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई करेंगे, स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको जो फ़ीस रिसिप्ट चाहिए होगी, तो आप अपनी जो फ़ीस रिसिप्ट को बहुत ही अच्छे से संभाल के रखें, क्योंकि उसमें डिटेल डलती है, फ़ीस की भी डिटेल डलती है, फ़ीस डेट की और एडमिशन डेट की भी डिटेल डलती है। जब आप पोस्ट मैट्रिक का फॉर्म भरते हैं स्कॉलरशिप वाला, तो आप अपनी जो रिसिप्ट है बहुत संभाल के रखें। और Allotment Letter जब भी निकलवाएं, जब आप Allotment Letter निकलवाते समय डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है, Allotment Letter उसी टाइम निकलवाएं, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके तभी आप फ़ीस सबमिट करें, तभी आपका एडमिशन माना जाएगा। और यदि आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको हर कमेंट का रिप्लाई देता हूं। और यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और स्टूडेंट को ज़रूर शेयर करें और और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।